हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे आलू पालक की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। ये स्वादिष्ट होने के साथ साथ बहुत हेल्दी सब्जी की रेसिपी है। तो इस सर्दियों के मौसम में अगर आपने आलू पालक अभी तक नहीं बनाई है तो मेरे तरीके से ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। तो चलिए बनाते हैं आलू पालक। आलू पालक बनाने के लिए हमने आधा किलो फ्रेश पालक के पत्ते लिए, जिसको कि हमने अच्छे से काट छाँट लिया है और उसके बाद इसको चार से पाँच पानी बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। पालक को धोने के बाद हम इस तरह से इसको कट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने सारा पालक अच्छे से महीन महीन बारीक बारीक काट के तैयार कर लिया है। इसी के साथ हमने सर्दियों में आने वाले नए आलू भी लिए हैं, चार से पाँच, और उसको हमने इस तरह से चंक्स में काट लिया है। और हमने एक प्याज ली है मीडियम साइज़ की, जिसको कि बारीक बारीक काट लिया है। सात आठ लहसुन की कलियाँ हैं, जिसको कि महीन महीन चॉप किया है। आधा इंच से थोड़ा ज़्यादा अदरक है, उसको भी हमने चॉप कर लिया है। अदरक लहसुन की मात्रा थोड़ी अच्छी पड़ती है, तभी आपके आलू पालक बहुत चटपटे बनते हैं। दो हरी मिर्च को काट लिया है, एक टमाटर है उसको चंक्स में काट लिया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं बनाने की सब्जी की। एक कढ़ाई को हमने गैस पे रख दिया है, इसमें हमने दो से ढाई चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। ये सब्जी सरसों के तेल में बनाइएगा, बहुत स्वाद आएगा। और सरसों का तेल अच्छे से जब गर्म हो जाए ना, तभी हम इसमें दूसरे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो अब हम एक चम्मच ज़ीरा डाल दे रहे हैं, वन फोर टेबल स्पून हींग डाल दे रहे हैं और इसी के साथ जो हमने मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक बारीक चॉप किया था तो वो डाल दे रहे हैं। प्याज को जीरे और हींग के साथ हल्का सा हम भून लेंगे तीस से चालीस सेकेंड इस तरह से अल्टा पल्टी करते हुए। इसी के साथ अब हम इसमें डाल देंगे बारीक चॉप किए हुए लहसुन और अदरक। लहसुन और अदरक का आप पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरह से बारीक बारीक चॉप करके डालेंगे तो आपकी सब्जी बहुत स्वादिष्ट बनेगी। तो इन सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको लगातार चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट के लिए फ्राई करेंगे। इससे ज़्यादा हमें प्याज और लहसुन अदरक को फ्राई नहीं करना है, क्योंकि आलू के साथ भी ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। तो अब हम डाल देते हैं इसमें आलू। तो आलू को आप इस तरह से मोटे-मोटे पीसेस में काट लीजिएगा और इसको हम इसमें मिक्स कर देंगे। इसी समय हम इसमें डाल देंगे वन फोर टेबल स्पून से थोड़ी ज़्यादा सी हल्दी। हल्दी को हम पहले इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि हल्दी कच्ची अगर रह जाती है तो सब्जी का स्वाद बिगड़ जाता है। तो हल्दी को भी हम आलू के साथ ही भून लेते हैं। अच्छे से हमने हल्दी को इसमें मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि हमें आलू को बहुत अच्छे से पकाना है। आलू हमारा सेवेंटी से एट्टी परसेंट हमें कुक कर लेना है। उसके बाद हम लास्ट में पालक डालेंगे, क्योंकि पालक को हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे। तो अब हम इसमें नमक डाल देते हैं स्वाद के अनुसार। तो मैं यहाँ पे इकट्ठे ही नमक डाल दे रही हूँ। नमक को हम आलू में अच्छे से मिक्स कर दे रहे हैं। नमक हम इस समय इसलिए डाल दे रहे हैं जिससे कि आलू अच्छे से गल जाए और भुन भी जाए, जिससे कि आलू जलेगा नहीं, लगेगा नहीं। तो अब हम इसको ढक के लगभग पाँच से सात मिनट के लिए कुक करेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। बीच में हम इसको खोल के एक दो बार चेक ज़रूर करेंगे, अल्टा पल्टी करते रहेंगे। तो यहाँ पे हम आलू को चेक करके देखते हैं, आलू बहुत अच्छे से फ्राई हो गए। तो आप ये देख सकते हैं प्याज बिल्कुल लाल हो गई है भुन के आलू के साथ। तो हमें इतना आलू को फ्राई करना, बहुत स्वाद आएगा आपकी ये सब्जी।
बहुत स्वादिष्ट बनेगी अगर आप सेम मेरे सारे टिप्स को फॉलो करेंगे। तो बस अब हम इस टाइम पे धनिया पाउडर डाल देंगे। गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा। थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। मिर्च आप जैसी खाते हो उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। हम इसको मिक्स कर देंगे। बस ऐसे ही 10-20 सेकेंड ऐसे मसालों को भून लिया है, इससे ज़्यादा हमें नहीं भूनना है। बस तुरंत ही हम इसमें दो हरी मिर्च डाल देंगे, टमाटर डाल देंगे। यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। जब हम टमाटर को डालते हैं तो हम गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और जल्दी जल्दी चलाते हुए इसको अल्टा पल्टी करते रहेंगे। दो मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही खुला पकाएँगे। हमें टमाटर का बस कच्चापन ख़त्म करना है, हमें इसे गलाना नहीं है पूरी तरीके से। बस जल्दी जल्दी हम इन मसालों के साथ, आलू के साथ टमाटर को इस तरह से अल्टा पल्टी करते हुए कुक करेंगे। टमाटर का जो कच्चापन है वो हमें ख़त्म करना है। हल्का सा जैसे ही टमाटर गलने लगेगा उसी टाइम पे हम इसमें कटे हुए पालक डालना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पे हमारे पालक पहले से रेडी है कटे हुए, तो हम सारा पालक इसमें डाल देंगे। अब आप सोच रहे होंगे पूरी कढ़ाई भर गई है, पालक बहुत तेज़ी से गलता है। और यहाँ पे हम अच्छे से इसको संभालते हुए कि ये बाहर गिरे नहीं, अल्टा पल्टी कर देंगे। तो अच्छे से मिक्स ज़रूर करिएगा, उसी के बाद हम इसको ढक के पकाएंगे, ठीक है। तो आलू हमारा यहाँ पे 70 से 80 परसेंट कुक हो चुका है। तो आलू को हमें बहुत ज़्यादा तो गलाना नहीं है, बस यहाँ पे हमारे पालक अच्छे से गल जाएं और पालक ओवर कुक ना हो। अगर बहुत ज़्यादा हम पालक को पकाएंगे तो पालक के जो न्यूट्रिशंस हैं वो सारे उसके बेकार हो जाते हैं। तो बिल्कुल लो फ्लेम पे पालक को हम ढक दे रहे हैं। तीन से पाँच मिनट में हमारी आलू पालक की सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं तीन मिनट के बाद। तो यहाँ पे अभी थोड़ी सी कसर बाकी है, पालक अभी अच्छे से गले नहीं है, लेकिन इन्होंने पानी छोड़ दिया है। तो अल्टा पल्टी कर देते हैं, अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स, मैं आप लोग को क्या बताऊँ, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मेरे किचन में। मैं इसको फिर से ढक दे रही हूँ। फिर हम इसको दो से तीन मिनट बाद चेक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए पालक बहुत अच्छे से गल गए हैं, बिल्कुल गल गए, लेकिन इसमें पानी काफ़ी है अभी। तो अभी हम इसको मीडियम फ्लेम पे अल्टा पल्टी करते हुए बीच बीच में इसका पानी थोड़ा सा सुखा देंगे। अगर आप चाहें तो आप इस टाइम पे इसको खा भी सकते हैं। आपको अगर इसका पानी नहीं सुखाना है, बहुत सारे लोगों को ऐसे भी पसंद आता है तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। लेकिन दो मिनट के लिए आप इसको ऐसे अगर पका लेंगे थोड़ा सा खुला तो आपकी सब्ज़ी बहुत स्वाद बनेगी। आलू हमारे बिल्कुल परफेक्ट कुक हो चुके हैं, बहुत बढ़िया तरीके से भुनाई हो गई थी आलू की, तो उससे बहुत अच्छा स्वाद आ चुका है आलू में। और पालक हमारे गल गए हैं। हमें पालक को बस इतना पकाना है कि बस वो गल जाए, ओवर कुक ना हो। तो बस इसी टाइम पे पानी सूख गया। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च है मेरे पास, तो वो मैं डाल दे रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो डालिए, नहीं पसंद है तो मत डालिए। मिर्च ज़्यादा खाना कोई बहुत अच्छी चीज़ नहीं होती, लेकिन मुझे बहुत अच्छी लगती है आलू पालक भी, तो मैंने डाल दिया है।
मिक्स कर दिया है, पानी सूख गया है, गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ पे बंद कर दिया है। तो हमारी तो आलू पालक बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो ज़रा मैं आपको पास से दिखाती हूँ, ये देखिए कितनी स्वादिष्ट देखने से लग रही है। खाने में तो ये बहुत स्वादिष्ट है। गर्मा गर्म इस आलू पालक की सब्जी को आप गरम गरम फुलकों के साथ खाइए, दाल चावल के साथ खाइए, इसको आप अपने टिफ़िन में लेके जाइए, ये बहुत पसंद आने वाली। इनफैक्ट आपके घर में अगर बच्चे हरी सब्जी नहीं खाते ना, तो एक बार आप मेरे तरीके से ये सब्जी बना के उनको खिलाइए, उन्हें बहुत पसंद आएगी। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की आलू पालक की सब्जी आप लोगों को ज़रूर पसंद आई है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके मुझे अपना सजेशंस दीजिए कि आप लोग अब नेक्स्ट रेसिपी कौन सी देखना चाहते हैं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे प्यारे से यूट्यूब परिवार का आप सदस्य बने। घर का बना हुआ खाना खाइए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेरा वीडियो देखते रहिए। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।